है ला दोस्तों कैसे आप सब आई होप आप अच्छे ही होंगे दोस्तों आज की जो वीडियो श्टार्ट फरने वाली है वह है रियल नैचर व्लोग्स विदाउट एडिटिंग दोस्तों वीडियो चलेगे तो लाइक शेयर करना ठीक है न और इस तरह के और वीडियो देखन दोस्तों विडोग स्टार्ट हो चुका है यह पर भोबरा यहां पर यापी तरह है पड़ता है यहीं से होके गोब के जाना पड़ता है दिल्ली इससे आगे आएगा DLF तो DLF से आगे फिर दिल्ली दिल्ली लगती है लेकिन मैं जा रहा हूँ दिल्ली से अपने नवादा पूरन पूर नवादा गाउं में तो दोस्तो आगे चलते हैं दिखाते हैं यह देखिए यह मैं आचुका हूँ यह भोपरा से आगे का है अपने गाउं की तरफ को चलते हैं दोस्तो यह दिल्ली NCR में ही है यह सोसाइटी बना रखी है इसका नाम रखा है दिल्ली 99 यह दिल्ली NCR में ही आता है तो दोस्तो देखिए मैं आचुका हूँ जावली गाउं मैंने पार कर लिया है इसके बाद का जो सीन है यह है यह रियल नेचर विदाउट एडिटिंग दोस्तो इसमें कोई भी एडिटिंग नहीं है यह बिल्ली रियल नेचर है यह देखिए यहाँ पर बंबा पड़ता है इसके उपर में फिलाल खड़ा हुआ हूँ बहुत ही अच्छा मोसम है आज का तो दोस्तो आगे कर लियल नेचर दिखाते हैं चलते हैं हम आगे तो दोस्तो देख सी सकते हैं आप मेरे पीछे कैसा बैगराउंड है मेरा यह रास्ता बिल्कुल सुमसाम है पेड़ो से ढखा हुआ रास्ता है यह लेकिन इदर को मज़ा बहुत आता है यह देखे चलते हैं आगे पता है ना मुझे उतना दोस्तो हमारी एंट्री ओली वाले है रिस्तल गाउं में यह रिस्तल गाउं पड़ता है रास्ते में देखें दोस्तो मैं आ चुका हूँ रिस्तल गाउं से आगे जो मैंने पार कर लिया है यह इसके बाहर का जो जंगल है यहां का नैचर है यह बहुत ही सुन्दा था बार बार वीडियो बनाने के लिए रोकने पड़ती है बाइक मुझे सोट्स लेने पड़ते हैं जगा जगा के तो दोस्तो वीडियो मुझे पता है आपको बहुत हची लगी तो लाइक जरूर कर देना ठीक है न तो देखते रहो वीडियो दोस्तो चलते हैं कि इतनी सोर्स बहुत है हर जिगा के लेने आना इसलिए करते हैं दोस्तों मैं फिलाल आ चुका हूं रिष्टल गाउंग दोस्तों मैं फिलाल आ चुका हूं गाउं से आगे जो धारीपूर गाउं है यहां का डीजे मसूर है देव डीजे धारीपूर दोस्तों मैं धारीपूर और जी अपना जो गाउं है पूरनपूर नवादा उसके बीच में जो जंगल पड़ता है यह वो रास्ता है जो खरंजा पड़ता है हमारे गाउं में ज और अमेजिंग लगती है ये जगह कर दोस्तों इस जगह के आप स्क्रीन सोट भी ले सकते हो दोस्ते धान की फसल है अभी बाल नहीं है वैसे काफी लंबाई हो चुकिए इसकी चलते हैं आगे दूर दूर तक भान की फसल है ये है मेरा व्लोक्स फुल व्लोक्स रीज नहीं दोस्तों बहुत ही गंदा रास्ता है खरंजा खरंजा है बिलकुल बाई के बहुत ही उचल रही है कि दोस्ते के रास्ते बहुत ही थराब है आज में सड़कों नहीं आया तो सोटकट में को आया हूं तो इसलिए रास्ता बहुत थराब है कि दोस्तों वैसे इदर साइड को आने में बहुत मज़ाता है कि इदर हर्याली बहुत ज्यादा है कि देखें दोस्तों पेड़ी बहुत अच्छे लगते हैं लगके सारे साथी कि दोस्तों कि दोस्तों प्रास्ता बिल्कुर्स प्राइब करता है कि तो काफी दिन में आया हूं देशाइड तो कि दोस्तों देखें पता नहीं किस चीज के लिए बाउंडरी करी है यह लकड़ी की बाउंडरी कर रखें दर साइड में यह यहां से यहां तर चलते हैं आगे ओ माई गॉड़ इदर तो रास्ता खराब है दोस्तों माई गॉड़ यह तो बहुत खराब हो रहा है रास्ता इदर साइड से करके निकानने पड़ेगी अचानक से आगया आगए क्या से करें दोस्तों देखी कि अच्छा लग रहा हुए बिल्कुल मॉस्त थे तौ है कि दोस्तों ब्लॉग अच्छा लग अच्छा लगए तो लाइक से जरूर कर देना और चैनल किता आपको पता ही ए यह दिस लेना तोस्तों देखी किसी टाइम पर यहां पर तार उस टाइम से टूटा हुआ है लेकिन अभी तक कोई कारवाई कोई सनवाई नहीं हुई है इदर तो यह ऐसी रास्ता पूरा खराब पड़ा है बट नाइट में आने में बहुत कठिना ही होती है यहां पर डर भी लगता है न इसलिए तो चलिए चलते हैं आगे इन्होंने हमा माता जी हमारा रास्ता दे दो हमें इस ट्वैल का पानी पीते थे हम अब साइड हो जाओ खड़ी रहोगी बनगी आपकी वीडियो दोस्तों रास्ता तो आप देखी सकते हो कितनी सुंदर सुंदर रास्ते हैं इदर के ओमाई गोड़ बच चिकिया बचिकिकिया अभी गिर जाते मैं यह देखे हलुआ बना पढ़ाया सवाह को सब्सक्राइब किया आपकर कि कच्ची एं आँ मोरो मोसम दिखाने लग जाता हूं बहुत है चलो इससे निकलते हैं वैसे रास्त दिखा रहो अपनी दर के कैसे रास्ते मारे दोस्तों हमारे गाव पास में आ चुका है मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों आपको व्लोग बहुत पसंद होगा तर वीडियो को लाइक शेट जरूर करना ठीक है ना बाई लगे लिए